नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है पूर्वी शुकला और आप देख रही हैं बोल्सकाई हल्दी सिर्फ रसोई घर में मिलने वाला एक मसाला नहीं बल्कि इसका प्रयोग औशुदी के रूप में भी किया जाता है हल्दी का दूद बिमारियों के साथ दर्द से तुरंत आराम देता है लेकिन कुछ लोगों को इसका सेवन करने से बचना चाहिए चोट लग जाने या सरदी बुखार होने पर हमकसर हल्दी दूद का सेवन करते हैं पर क्या आप जानते हैं कि अनेक फाइदों वाले इस हल्दी दूद से कुछ नुपसान भी हो सकते हैं एक रिसर्च के मताबिक ये बात सामने आई है कि अधिक हल्दी के सेवन से आपकी तवचा रूखी और खुजलीदार हो सकती है समानिता 240-500 मिलिग्राम हल्दी वो भी तीन बार में प्रयोग करने की हिदायत दी जाती है हल्दी का अधिक सेवन करने से पहले एक बार अपने डॉक्टर की सलहा जरूर ले लें अगर आपको मसालों के सेवन से अलर्जी हो जाती है तो हल्दी का भी प्रयोग बंद कर दें ये आपकी अलर्जी को और भी बढ़ा सकती है हल्दी वाला दूद गॉल्ब्लैडर में स्टोन बनाने का भी काम कर सकता है इसके अलावा ये गैस भी बनाती है जिन लोकों का लीवर भड़ा हुआ है या फिर लीवर से संबंदिद अने समस्या हैं उन्हें हल्दी दूद का सेवन नहीं करना चाहिए इसमें मौजू तत्विल लीवर की समस्या को बढ़ा सकती है अगर आपको खाना खाने के बाद सिर में भारी दर्द हो जाए झाल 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 को खाने के बाद से संबंद नहें